नमस्कार प्यारे विद्यार्थियों, स्वागत है आपका Drishti Teaching Exams में। आज हम लोग बात करेंगे दिल्ली अधीनस्थ सेवा चयन बोर्ड के ही परीक्षा को लेकर, और उसमें भी एक जैसे हम पहले जो चर्चा हमारी चल रही थी शिक्षण विधियों को लेकर, Teaching Methodology को लेकर, जो हमने नई श्रृंखला शुरू की है। अच्छा, जो आज वाली चर्चा है, जैसे आप पाएंगे कि जब आप पाठ्यक्रम देखते हैं, आप पीआरटी का जैसे पाठ्यक्रम देखते हैं, तो पीआरटी का तो पीआरटी की परीक्षा में तो बहुत बड़ा योगदान है शिक्षण विधि का, Teaching Methodology का। इसके अलावा जब आप टीजीटी की परीक्षा देखते हैं या पीजीटी की हम बात करें, तो वहाँ क्या होता है कि आपका जो विषय होता है उस विषय की शिक्षण विधि से प्रश्न आपसे पूछे जाते हैं कि उस विषय की शिक्षण विधि कैसी है, उसके उस विषय के अध्यापन में चुनौतियां क्या-क्या हैं, ऐसे प्रश्न आपसे पूछे जाते हैं। पीआरटी में भी आप देखेंगे कि जैसे जब आप पाठ्यक्रम देखते हैं तो प्रत्यक्ष रूप से आपको ये नहीं मिलेगा कि शिक्षण का अर्थ क्या है, ये आपके पाठ्यक्रम में प्रत्यक्ष रूप से नहीं दिया गया है, लेकिन ये अंडरस्टूड है, ये अप्रत्यक्ष रूप से आपके पाठ्यक्रम का हिस्सा है। जैसे मैं यह कह दूं कि यदि आप शिक्षक बनना चाहते हैं, इस परीक्षा को आप देंगे, चाहे पीआरटी हो, चाहे टीजीटी हो या पीजीटी हो, तो इसका सहज स्वाभाविक अर्थ यह है कि आप शिक्षक बनना चाहते हैं, शिक्षण कार्य में आपकी रुचि है, आपको आनंद आता है पढ़ाने में, सरल सा अर्थ है इसका। तो ये मानकर चला जाएगा ना कि आपको शिक्षण का अर्थ पता होगा, आपको शिक्षा का अर्थ पता होगा, आपको अधिगम का अर्थ पता होगा, आपको शिक्षण की अवधारणा को लेकर स्पष्टता होगी, शिक्षण के उद्देश्य क्या होते हैं, शिक्षण की विशेषताएं क्या होती हैं, एक अच्छे शिक्षक के क्या गुण होते हैं, एक शिक्षक के कक्षा में क्या निहितार्थ होते हैं, आपको ये सामान्य जानकारी होगी, ये मानकर परीक्षक चलता है। बात समझ पा रहे हैं? तो ये बिंदु आपको प्रत्यक्ष रूप से आपके पाठ्यक्रम में देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन अप्रत्यक्ष रूप से तो आपके पाठ्यक्रम का हिस्सा है कि यदि कोई विद्यार्थी शिक्षक बनना चाहता है तो उसको शिक्षण का अर्थ पता होगा, ये स्वाभाविक है, ये अंडरस्टूड है। उसको शिक्षा का अर्थ पता होगा, उसको अच्छे शिक्षक बनने के लिए क्या आवश्यकताएं होती हैं, एक शिक्षक के कक्षा के दौरान कैसे कक्षाएं संचालित की जाती हैं, कैसे कक्षा को व्यवस्थित किया जाता है, कैसे विद्यार्थियों को व्यवस्थित किया जाता है, ये सारी बातें एक विद्यार्थी को पता होंगी जो शिक्षक बनना चाहता है। बात समझ पा रहे हैं? तो हम क्या करते हैं कि आज शिक्षण के अर्थ को लेकर कि हम जो हमारे पास जो पूर्व ज्ञान है उस ज्ञान के अनुसार हम शिक्षा का क्या अर्थ समझते हैं, शिक्षण का क्या अर्थ समझते हैं, अधिगम का क्या अर्थ समझते हैं, ये बातें आज हम कर लेंगे। एक सामान्य चर्चा होगी। इससे क्या होगा कि आपकी जो पृष्ठभूमि एक निर्मित हो जाएगी। ये हालांकि आपको लाभ देगा कई बिंदुओं को समझने में। जैसे आप देखेंगे प्रत्यक्ष रूप से आपके पाठ्यक्रम में विकास के बारे में दिया गया है कि भाई डेवलपमेंट को लेकर आपके पाठ्यक्रम में बिंदु दिया गया है, तो आपको उसे समझने में सहायता मिलेगी। जब वहां एक बिंदु आपको पढ़ने को मिलेगा, कक्षाओं के दौरान आप पढ़ेंगे कि विकास को प्रभावित करने वाले कौन-कौन से कारक हैं, तो होता क्या है कि जब हम इस बिंदु को पढ़ रहे होते हैं तो हम क्या करते हैं, मानव कह लीजिए या मनुष्य कह लीजिए, मतलब हम आम जन की तरह उसको देखते हैं। आवश्यकता क्या है, आप इस परीक्षा के अलावा कोई भी आप शिक्षक बनने के लिए कोई भी परीक्षा दीजिए, जो प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे, जो पाठ्यक्रम आपको दिया जाएगा, आपको उसे एक शिक्षक की तरह स्वयं को एक शिक्षक मानकर देखना है, स्वयं को एक शिक्षक मानकर समझना है। परीक्षक ये चाहता है कि आपकी ये परीक्षा होनी चाहिए कि यदि आप शिक्षक हैं तो आप इन परिस्थितियों को कैसे हैंडल करने वाले हैं। बात समझ आ रही होगी। तो वहां ये देखा जाएगा, जब आपका है पाठ्यक्रम में बिंदु है, पीआरटी में प्रत्यक्ष रूप से दिया गया है विकास को लेकर, तो विकास को प्रभावित करने वाले कौन कौन से कारक होते हैं, क्योंकि यदि बालक का विकास प्रभावित होगा तो क्या होगा, शिक्षक का जो शिक्षण कार्य है वो प्रभावी होगा या अप्रभावी होगा, ये विद्यार्थी पर भी निर्भर करता है। शिक्षक के साथ साथ विद्यार्थी पर भी तो निर्भर करता है। यदि विद्यार्थी का विकास किसी भी वजह से, किसी भी कारक की वजह से प्रभावित है, मान लीजिए वो मानसिक रूप से या मानसिक योग्यता, मानसिक क्षमता उसकी उस स्तर की नहीं है, तब क्या होगा, उसको अवधारणाएं समझ नहीं आएंगी, उसको बिंदु स्पष्ट नहीं होंगे, सिद्धांत समझ नहीं आएंगे। और यदि विद्यार्थी को समझ नहीं आया तो शिक्षक का शिक्षण कार्य अप्रभावी है। आसानी से बात समझ आई होगी। तो शिक्षक के शिक्षण कार्य को प्रभावी होने के लिए, उसको इफेक्टिव होने के लिए हम कहें कि वो वास्तविक रूप से ज्ञान दे पाए विद्यार्थियों को, इसके लिए आवश्यक क्या है, दोनों की सक्रिय भागीदारी। जितनी जिम्मेदारी शिक्षक की होती है उतनी जिम्मेदारी विद्यार्थी की भी है। तो यदि विद्यार्थी किसी भी रूप से कक्षा में, हम ये कहें कि मानसिक रूप से जो अनुपस्थित कह देते हैं कि मानसिक रूप से अनुपस्थित है, अब चाहे उसको सर दर्द हो रहा है विद्यार्थी को, चाहे विद्यार्थी को पेट दर्द है, विद्यार्थी को कोई भी मानसिक स्तर पर कोई तनाव है, विचारों की उथल पुथल चल रही है विद्यार्थी के मन में, तो वो क्या होगा, कक्षा में शिक्षक को ध्यान से सुनेगा नहीं। और यदि शिक्षक को ध्यान से नहीं सुनेगा तो क्या होगा, विद्यार्थी का अधिगम प्रभावी नहीं होगा और शिक्षक का शिक्षण कार्य प्रभावी नहीं होगा। बिंदु स्पष्ट है। तो ऐसे में जब हम शिक्षक की जिम्मेदारी अधिक मानकर चलते हैं कि यदि विद्यार्थी कक्षा में आया है तो शिक्षक की ये जिम्मेदारी है कि वो विद्यार्थी को इस शिक्षण अधिगम की प्रक्रिया में सक्रिय भागीदार बनाए। आप देखेंगे जो नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति है 2020 वाली, उसमें भी ये बिंदु है, उसमें भी ये बिंदु है कि कैसा विद्यार्थी को केंद्र में रखना है। जो हम प्रगतिशील शिक्षा की बात करते हैं, विद्यार्थी को केंद्र में रखना है। आपके पाठ्यक्रम में एक बिंदु है समावेशी शिक्षा का।
अब ऐसे भी, यानी कि कक्षा में कुछ विद्यार्थी तो ऐसे भी होंगे जो शारीरिक रूप से या मानसिक रूप से किसी भी स्तर पर किसी प्रकार की अक्षमता से होंगे, सक्षम नहीं होंगे बाकी विद्यार्थियों के स्तर जैसे, तो उन विद्यार्थियों को भी साथ लेकर चलना है। शिक्षक का मूल ध्येय क्या है कि जो विद्यार्थी के लक्ष्य हैं, शिक्षक के वही लक्ष्य होते हैं कि मेरे विद्यार्थी अपने लक्ष्य की पूर्ति कर ले, अपने लक्ष्य को प्राप्त कर ले, ये शिक्षक का लक्ष्य है। जब कक्षा में शिक्षक आते हैं तो शिक्षक के भी अपने लक्ष्य होते हैं और विद्यार्थियों के तो अपने लक्ष्य हैं ही। बात आसानी से समझ आई। तो आज जो हम एक पृष्ठभूमि का निर्माण करेंगे, आज हम शिक्षा के अर्थ को लेकर समझेंगे, शिक्षण के अर्थ को लेकर समझेंगे, अधिगम के अर्थ को लेकर समझेंगे। इससे क्या होगा, जो आने वाले बिंदु हैं जो प्रत्यक्ष रूप से आपके पाठ्यक्रम में दिए गए हैं, विशेष रूप से पीआरटी के पाठ्यक्रम में जो दिए गए हैं प्रत्यक्ष रूप से, आप पाएंगे कि आपको उन्हें समझने में आसानी होगी, क्योंकि एक वो एक हम ये कह सकते हैं फाउंडेशन आपकी बन चुकी होगी, एक नींव का निर्माण हो चुका होगा। बिंदु स्पष्ट हुआ। तो बात कर लेते हैं शिक्षण के अर्थ को लेकर। शिक्षण के अर्थ को समझने से पहले हम शिक्षा के अर्थ को समझ लेते हैं कि शिक्षा का क्या अर्थ है। शिक्षा, जैसे शिक्षा की बात आएगी, शिक्षा के अर्थ को लेकर बात आएगी तो हमारे दिमाग में क्या आता है? पहला बिंदु आपके मन में भी यही आता है। हम पहले आपके पूर्व ज्ञान का उपयोग करते हैं, आपके दिमाग में भी ये आएगा कि शिक्षा का अर्थ हुआ यानी कि एक सीमित पाठ्यक्रम है, उस सीमित पाठ्यक्रम के लिए एक सीमित समयावधि है, एक निर्धारित समय सीमा है, उस समय सीमा के अंदर उस पाठ्यक्रम को पूरा करना है, उस पाठ्यक्रम को पूरा करके परीक्षा देनी है, परीक्षा को पास करना है, फिर आगे चलकर कोई व्यवसाय करना है, नौकरी करनी है, जीवन यापन करना है। हम शिक्षा का यही अर्थ ग्रहण करते हैं, लेकिन शिक्षा का ये अर्थ बहुत संकीर्ण है। क्या कह सकते हैं कि शिक्षा का अर्थ संकीर्ण अर्थ में क्या है? संकीर्ण अर्थ में यह है कि पढ़ना है, और पढ़ना है एक सीमित पाठ्यक्रम है, कोई सीमित पाठ्यक्रम है। उसके बाद क्या करना है? उसके बाद कोई नौकरी करनी है या कोई अपना व्यवसाय करना है, कुल मिलाकर जीवन यापन करना है। क्या करना है? कुल मिलाकर जीवन यापन करना है। समाज में अपनी स्थिति को, जो हमारी सामाजिक स्थिति है, उस सामाजिक स्थिति को बेहतर करना है। बात समझ पा रहे हैं? अब आप सोचिए, क्या शिक्षा का केवल इतना ही अर्थ है कि हमको पढ़ना है और हमको रोजगार करना है, हमको कोई नौकरी करनी है, व्यवसाय करना है, जीवन यापन करना है? क्या शिक्षा का केवल इतना ही अर्थ है? क्या व्यक्ति एक निश्चित समय तक ही विद्यार्थी रहता है, उस निश्चित समय के बाद वो विद्यार्थी नहीं रहता? क्या ये आवश्यक है? ये बिल्कुल आवश्यक नहीं है। तो यदि हम शिक्षा के अर्थ को ग्रहण करें व्यापक अर्थ में, शिक्षा के अर्थ को हम ग्रहण करें व्यापक अर्थ में, तो जैसे ही हमने कहा व्यापक अर्थ में, तो ध्यान क्या रखना है कि एक विद्यार्थी या एक व्यक्ति जीवन भर, जीवन पर्यंत विद्यार्थी रहता है। अर्थात जीवन भर एक व्यक्ति कुछ न कुछ सीखता ही रहता है। जीवन भर एक व्यक्ति विद्यार्थी रहता है। ये भी बिल्कुल आवश्यक नहीं है कि वो सीखने के लिए किसी शिक्षण संस्थान तक जाए, किसी शिक्षक के द्वारा ही ज्ञान प्राप्त करे, किसी शिक्षक से ही शिक्षा प्राप्त करे, ये बिल्कुल आवश्यक नहीं है। आपने ये अक्सर देखा होगा और मैं भी हमेशा कक्षा में उदाहरण देता हूं कि हम, आपने देखा होगा व्हाट्सएप स्टेटस लगाते हैं जब शिक्षक दिवस आता है, तो आपने कई लोगों का स्टेटस ये लगा हुआ देखा होगा कि जिंदगी तुम्हें भी शिक्षक दिवस मुबारक हो, तुमने भी बहुत कुछ सिखाया है। इसका अर्थ क्या हुआ? जिंदगी से सीखने का अर्थ क्या हुआ? यानी कि जो वास्तविक जीवन के जो व्यवहारिक अनुभव हैं, हम जब उन अनुभव से ज्ञान प्राप्त करते हैं तो ज्ञान तो ज्ञान है, बेशक किसी शिक्षण संस्थान से प्राप्त हुआ हो या किसी व्यक्ति ने अपनी त्रुटियों से, अपनी गलतियों से कुछ सीखा हो, हम कहते हैं गलतियों से सीखो, है तो वो भी ज्ञान प्राप्ति। तो जब हम शिक्षा के अर्थ को व्यापक अर्थ में ग्रहण करते हैं, इसका सीधा सा अर्थ होता है कि एक व्यक्ति जीवन भर विद्यार्थी रहता है, जीवन भर या जीवन पर्यंत विद्यार्थी रहता है। और ऐसे में बिल्कुल ही आवश्यक नहीं है कि वो किसी शिक्षक से या किसी शिक्षण संस्थान पर जाकर ज्ञान प्राप्त करेगा, एक निश्चित समय पर जाकर, एक निश्चित स्थान पर जाकर ज्ञान अर्जित करेगा, ये बिल्कुल आवश्यक नहीं है। एकदम व्यवहारिक उदाहरण से आप समझ लीजिए। मान लीजिए कि हमने अपने माता-पिता में से किसी को स्मार्टफोन चलाना सिखाया, तो उस क्षण क्या होगा? माता-पिता हमारे विद्यार्थी हो गए और हम उनके शिक्षक हो गए। अगले ही क्षण मान लीजिए माता-पिता में से किसी ने अपने व्यवहारिक जीवन के अनुभव से आपको कोई जीवन का ज्ञान दिया, आपको कोई जीवन के बारे में कोई ज्ञान दिया, कोई बात बताई, कोई सीख दी, अपने अनुभव को साझा किया। उस क्षण क्या हुआ? आप विद्यार्थी हो गए और माता-पिता शिक्षक हो गए। अर्थात एक व्यक्ति, जब हम शिक्षा के व्यापक अर्थ को ग्रहण करते हैं, शिक्षा को व्यापक अर्थों में समझते हैं, तो एक व्यक्ति एक समय पर शिक्षक भी हो सकता है और वही व्यक्ति अगले समय पर, अगले ही क्षण विद्यार्थी भी हो सकता है। यानी कि जब एक सीमित पाठ्यक्रम की जो वो सीमाएं हैं उनको लांघ कर व्यक्ति वास्तविक जीवन में प्रवेश करता है, व्यवहारिक जीवन में कुछ सीखता है, तो वो भी तो उसका अधिगम है, वो भी तो उसने ज्ञान प्राप्त किया, शिक्षा प्राप्त की। एक व्यक्ति बाइक से जा रहा है, मोड़ पे उसको मुड़ना है, उसने अपने बाइक की गति को, अपने कार की गति को कम नहीं किया। बाइक है, दो पहिया वाहन है, उसकी गति को कम नहीं किया, वो फिसल गई, वो गिर गया, उसको चोट लगी होगी। अब यहां से भी वो ज्ञान प्राप्त करेगा, उसको ये समझ आएगा कि मुझे मोड़ पर मुड़ते समय अपने वाहन की गति को कम करना है। ये भी तो ज्ञान प्राप्त हुआ। हम कई बार आपने अक्सर घर में सुना होगा कि इंसान ठोकर खाकर सीखता है। उसका अर्थ क्या हुआ, ठोकर खाकर सीखता है? इसका अर्थ हुआ कि जब हम कोई गलती करते हैं, हम अपनी गलती से सीखते हैं, हम अपनी गलती से सीखते हैं। किसी विद्यार्थी ने कोई परीक्षा दी, हो सकता है हमेशा तो ऐसा नहीं होता कि हर विद्यार्थी को हमेशा ही परीक्षा देने के उपरांत उसको मनवांछित परिणाम प्राप्त हो, जो वो चाहता है वैसा परिणाम आए, ऐसा तो बिल्कुल आवश्यक नहीं है। तो यदि विद्यार्थी, मान लीजिए विद्यार्थी ने परीक्षा दी और विद्यार्थी को मनवांछित परिणाम प्राप्त नहीं हुआ, वो सफल नहीं हुआ, असफल हुआ परीक्षा में, हो सकता है। अब वो यदि अपनी असफलता से कुछ सीखता है कि मैंने क्या गलती कर दी होगी परीक्षा में, मेरी क्या त्रुटियां रही, मेरी क्या कमी रही जिसका परिणाम मेरी असफलता है, और वहां से जो वो कुछ चीजें सीखता है, मान लीजिए उसको समझ में आया कि मैंने प्रश्नों का अभ्यास नहीं किया था, मैंने बार बार रिवीजन नहीं किया था, तब उसको समझ में आया कि मेरी असफलता का कारण ये भ्रम की स्थिति है कि मैं परीक्षा में जाकर कंफ्यूज हो गया, मुझे चीजें तुरंत याद नहीं आई। तो अब वो क्या करेगा, उसने यहां से सीखा और वो अगली बार क्या करेगा, बार बार रिवीजन करेगा और प्रश्नों का अभ्यास करेगा। तो ये भी तो उसने ज्ञान प्राप्त किया। जो व्यक्ति बाइक से गिरा या किसी भी तरीके से उसको कोई चोट लगी, वो ठोकर खा के गिरा, उसने भी तो ज्ञान प्राप्त किया। हम घर में छोटे बच्चे को देखते हैं, घर में छोटा बच्चा इधर उधर दौड़ रहा है, खूब तेज दौड़ रहा है, घर वाले उसको लाख कहते रह जाएं कि बच्चा मत दौड़ो, इतनी तेज दौड़ोगे चोट लग जाएगी, गिर जाओगे, रोओगे, दर्द होगा, वो नहीं मानता। लेकिन जैसे ही वो गिर जाएगा, अब क्या होगा, अगली बार से वो इस चीज का ध्यान रखेगा कि मुझे इतना तेज नहीं दौड़ना है या मुझे इस स्पेस में नहीं दौड़ना है जहां कंजस्टेड है कि सामान रखा हुआ है, लोगों का आना जाना है, या कमरे से निकलते ही मोड़ है, बाहर कुछ सामान रखा हो सकता है, तो वो इस चीज़ का ध्यान रखेगा। अर्थात क्या हुआ, उसने ज्ञान प्राप्त किया। हम छोटे बच्चे को देखते हैं, वो बेड पे है यदि, तो बेड से उतरने का प्रयास करता है, और शुरुआत में क्या होता है कि वो बिना पैर जमीन तक रखे हुए हाथ छोड़ देता है बेड से, वो गिर जाता है। आप पाएंगे वो अगली बार से क्या करेगा, जब तक उसके पैर जमीन पर टच नहीं होंगे वो बेड को हाथों से छोड़ेगा नहीं, यानी कि उसने भी तो ज्ञान प्राप्त किया। तो कोई निश्चित अवस्था नहीं है, बिल्कुल ये आवश्यक नहीं है कि एक व्यक्ति जब किसी शिक्षण संस्थान तक जाएगा किसी शिक्षक के द्वारा ही ज्ञान प्राप्त करेगा, ये बिल्कुल आवश्यक नहीं है। तो शिक्षा का अर्थ जब हम संकीर्ण अर्थों में ग्रहण करते हैं, इसका अर्थ हुआ कि हमें एक सीमित, एक निर्धारित पाठ्यक्रम पढ़ना है, एक सीमित समय सीमा है उसके लिए, परीक्षा देनी है, पास होना है, उसके उपरांत अपने जीवन यापन के लिए कोई नौकरी करनी है, कोई व्यवसाय करना है।
जबकि जब हम शिक्षा का व्यापक अर्थ समझते हैं तो इसका अर्थ हुआ कि एक व्यक्ति जीवन पर्यंत कुछ ना कुछ सीखता रहता है, वो जीवन भर विद्यार्थी रहता है, बेशक वो बाल्यावस्था में हो, किशोरावस्था में हो, वयस्कावस्था में हो या वो वृद्धावस्था में हो। वृद्धावस्था में भी व्यक्ति कुछ ना कुछ सीखता रहता है। ठीक इसी प्रकार की बातें जब हम विकास को लेकर पढ़ रहे होंगे कक्षाओं के दौरान, तो वहां भी आपको यही बातें समझ में आएंगी कि विकास भी एक हमेशा चलने वाली, निरंतर चलने वाली, सतत चलने वाली एक प्रक्रिया है। शिक्षा के अर्थ को लेकर बात समझ आई होगी। अब शिक्षण के अर्थ को लेकर समझ लीजिए। शिक्षण के अर्थ, एजुकेशन को लेकर बात की, उसका अर्थ क्या है। अब शिक्षण के अर्थ को लेकर समझ लीजिए, Teaching के अर्थ को लेकर समझ लीजिए, क्योंकि भविष्य में आप भी शिक्षक बनेंगे तो आपको इसका अर्थ पता होना चाहिए। और अर्थ केवल किताबी अर्थ नहीं, आपको उसका व्यावहारिक अनुमान होना चाहिए, उसको व्यावहारिक ज्ञान आपको होना चाहिए। जैसे मैं कक्षाओं के दौरान हमेशा कहता हूं कि आप केवल इस वजह से किसी बात पर यकीन मत कीजिए, किसी बात को मत ध्यान में रखिए, अपनी स्मृति में मत अंकित कीजिए कि मैं कह रहा हूं या पुस्तक में लिखा हुआ है। आप उसको अपने तर्क की कसौटी पर स्वयं रखकर देखिए, आपको तार्किक लगता है तो आप उसको मानिए, यानी कि जानो तब मानो वाली बात है। और जितना व्यावहारिक होकर आप समझ पाएंगे, आप पाएंगे कि परीक्षा में उतनी ही आसानी होगी प्रश्नों को हल करने में। बात समझ पा रहे हैं आप यहां तक की? शिक्षण के अर्थ को लेकर समझिए। जैसे हम अपने स्तर पर यदि देखें, हमें जो पहले से प्राप्त ज्ञान है उसके आधार पर देखें तो हमारे यहाँ क्या शिक्षण का अर्थ क्या है, इसका उद्देश्य क्या है कि पहले क्या होता था, पारंपरिक शिक्षण प्रणाली में विद्यार्थियों के मस्तिष्क में कुछ सूचनाओं को अंकित भर करना होता था, विद्यार्थियों को रटवाना उसका उद्देश्य होता था, बेशक विद्यार्थियों को समझ आए या ना आए। क्या होता था, केवल विद्यार्थियों को रटाना है, विद्यार्थियों की स्मृति में उन सूचनाओं को अंकित करना है। यानी कि विद्यार्थी क्या थे, विद्यार्थी केवल और केवल एक आप ये कह लीजिए उनका मस्तिष्क केवल स्टोरेज था। लेकिन जब हम आधुनिक परिवेश की बात करते हैं तो इस आधुनिक परिवेश में शिक्षण का उद्देश्य क्या है, विद्यार्थियों को महज सूचनाएं रटवाना नहीं है, उन्हें वास्तविक ज्ञान देना है, अर्थात उन्हें ऐसा ज्ञान देना है जो उनके व्यावहारिक जीवन में काम आए। आप देखेंगे जितने भी आप एनसीएफ देख लीजिए 2005 वाला, उसके अनुसार बात कर लीजिए, या राष्ट्रीय शिक्षा नीति नई वाली के अनुसार भी सोच लीजिए, और जो 1986 की थी उसके अनुसार भी सोच लीजिए, वहां भी ये बातें थी। तो भारत तो दशकों से ये प्रयास कर रहा है कि विद्यार्थियों को वास्तविक ज्ञान दिया जाए। कम से कम 3 दशक से ऊपर तो हो ही चुके हैं। वास्तविक ज्ञान से अर्थ क्या हुआ? वास्तविक ज्ञान से अर्थ ये हुआ कि विद्यार्थियों को ऐसा ज्ञान दिया जाए, शिक्षण ऐसा होना चाहिए, शिक्षण का उद्देश्य ये होना चाहिए कि विद्यार्थी प्राप्त ज्ञान का अपने व्यावहारिक जीवन में उपयोग कर पाए।
बात समझ आई होगी। अब शिक्षण का यदि हम अर्थ ग्रहण करते हैं तो शिक्षण क्या है, एक बिंदु आप लिख लीजिए, मानवीय मूल्यों के संदर्भ में। ये अभी आपको समझ आएगा। हम कहेंगे शिक्षण मानवीय मूल्यों के विकास पर बल देता है। क्या करता है शिक्षण? शिक्षण मानवीय मूल्यों के विकास पर बल देता है। मानवीय मूल्य, अब इसको समझ लीजिए, मानवीय मूल्यों का अर्थ क्या हुआ। यहाँ दो बातें हम कर रहे होंगे, बहुत व्यवहारिक होकर आप समझेंगे। एक है जैसे हम कह देते हैं शिक्षित, और एक हम कह देते हैं साक्षर। साक्षर, शिक्षित और हम कह देते हैं साक्षर। जैसे आपने कई बार ये सुना होगा, बहुत व्यवहारिक उदाहरण हम लेते हैं, आपने सुना होगा कि ये व्यक्ति पढ़ा लिखा अनपढ़ है, ये सुना होगा आपने। या कई बार यदि बहुत हम ये कहें स्वाभाविक शब्दों का या बहुत सरल शब्दों का प्रयोग करते हैं, कोई बहुत बुद्धिजीवी, वही विद्वान व्यक्ति इसी वाक्य को दूसरे शब्दों में कहता है तो वो ये कह देता है कि ये साक्षर तो है लेकिन शिक्षित नहीं है। अब ये दो विरोधाभासी बात कैसे होगी जबकि दोनों का अर्थ एक जैसा है लगभग, फिर दोनों में मतलब इसका अर्थ विरोधाभासी क्यों प्रतीत हो रहा है, इसका अर्थ नकारात्मक क्यों प्रतीत हो रहा है? बात समझ पा रहे हैं? नकारात्मक, जैसे हमने कहा कि वो साक्षर तो है, शिक्षित नहीं है, पढ़ा लिखा अनपढ़ है, विरोधाभासी बातें हो गई। पढ़ा लिखा भी है फिर अनपढ़ कैसे हो गया? अनपढ़ का अर्थ है जो पढ़ा हुआ ना है, लेकिन हम क्या कह रहे हैं, पढ़ा लिखा है और अनपढ़ है। जैसे हम कह दें कि ये मेरा परिचित अजनबी है, भाई परिचित है तो अजनबी कैसे रह गया, और अजनबी है तो परिचित कैसे हुआ, तो विरोधाभास है। वही बात हम यहाँ कर रहे हैं। तो इसके संदर्भ में, मानवीय मूल्यों के संदर्भ में हम इस बिंदु को आसानी से समझ पाएंगे। जैसे आप समझिए, मैं कक्षा के दौरान भी आपको यही उदाहरण दूंगा, पहले भी आगे भी कई बार यह उदाहरण आपके सामने आएगा कक्षा के दौरान। आपने गांव में किसी अंचल में देखा होगा कि कोई व्यक्ति पहले आता था खेल दिखाने वाला, मदारी जिसको कहते हैं, जानवरों को लेके खेल दिखाने आता था। सांप ले रहा है, बंदर ले रहा है, भालू ले रहा है, कुछ भी है, कोई भी जीव है, उसके साथ में वो खेल दिखा रहा है, कला का प्रदर्शन कर रहा है। अब पहली बात तो ये कला किसकी है, उसकी है कि उस जीव की है, खैर अलग बात है। अब आप समझिए कि एक व्यक्ति है, या और आपने देखा होगा, आप शहरी क्षेत्र में भी देखते होंगे कि छोटे-छोटे बच्चे ऊंची-ऊंची रस्सियां बांधकर उन पर चल रहे होते हैं। छह सात सात साल के बच्चे ऊपर इतनी ऊंची रस्सियों पर चल रहे होते हैं, वो उस पर करतब दिखा रहे होते हैं। इसका अब एक व्यक्ति है जो उस खेल को देख रहा है और उस व्यक्ति को देखकर, उस खेल को देखकर आनंद आ रहा है, उसे रस की प्राप्ति हो रही है, उसको मजा आ रहा है उस खेल को देखकर, दिलचस्पी आ रही है उसको। इसका अर्थ वहीं दूसरा व्यक्ति है जिसको उस बालक को एक करतब करते हुए देखकर चिंता हो सकती है, वो तनावग्रस्त हो सकता है कि ये बालक, इसकी आयु अभी शिक्षा प्राप्त करने की है, लेकिन ये बालक इतना जोखिमपूर्ण कार्य कर रहा है।
दो व्यक्ति हैं, दोनों व्यक्ति एक ही स्थान पर एक ही खेल को देख रहे हैं, लेकिन दोनों के जो विचार हैं वो अलग-अलग हैं। दोनों के विचार अलग-अलग हैं। किसी जीव को देखकर कोई खेल दिखा रहा है, अब एक व्यक्ति को तो अच्छा लग सकता है, उसको रस की प्राप्ति हो रही है, उसको आनंद आ रहा है उस खेल को देखने में। वहीं दूसरा व्यक्ति ये सोच रहा है कि ये सारी चीजें सिखाने के लिए इस जीव पर कितना अत्याचार किया गया होगा। अब यहाँ अंतर किस चीज का है? यहाँ अंतर दोनों के बीच में मानवीय मूल्यों का है। यानी कि हम दूसरे व्यक्ति को भी अपने जैसा मानकर, चाहे कोई भी अन्य जीव है, जरूरी नहीं कि मनुष्य ही है, कोई भी अन्य जीव है, जब हम उसको भी अपने जैसा मानकर विचार बनाते हैं तो आप पाएंगे विचारों में बदलाव आ जाएगा। हम किसी अनजान व्यक्ति को भी अपने जैसा मानकर, एक मनुष्य ही मानकर, अपने जैसे ही भाव उसके प्रति व्यक्त करते हैं, ये मानवीय मूल्य है। तो यही आपने देखा होगा। जैसे एक और बहुत व्यवहारिक उदाहरण लीजिए कि कोई किसी संस्था में, किसी ऑफिस में, किसी कार्यालय में, चाहे सरकारी कार्यालय हो, निजी कार्यालय हो, एक कोई सीनियर है, एक उच्च अधिकारी है, और उस मान लीजिए उस उच्च अधिकारी की आयु कम है, और एक जो उसका अधीनस्थ कर्मचारी है, उस अधीनस्थ कर्मचारी की आयु बहुत अधिक है, मान लीजिए 25 है और दूसरा 45 है या 50 है। अब उसका जो व्यवहार है, एक व्यक्ति ऐसा होगा जिसका अपने अधीनस्थ कर्मचारी के लिए व्यवहार कैसा होगा, प्रेमपूर्ण होगा, बहुत अच्छा व्यवहार होगा, सद्भाव रखता होगा। दूसरा क्या हो सकता है कि अपने अधीनस्थ कर्मचारी को लेकर उस पर चिल्लाना है, उस पर गुस्सा करना है, उसको डांटना है, उसका सम्मान नहीं करना है। ये दोनों के अंतर अंतर हो गया दोनों के मध्य। यही क्या हो जाएगा, मानवीय मूल्य। तो शिक्षण का क्या अर्थ हो जाएगा? शिक्षण का अर्थ हो जाएगा कि शिक्षण मानवीय मूल्यों के विकास पर बल देता है। एक व्यक्ति जिसने खूब अच्छी शिक्षा प्राप्त की है लेकिन उसके व्यवहार में परिवर्तन नहीं है, आगे चलकर जब हम पढ़ रहे होंगे तो हम एक व्यवहार परिवर्तन को लेकर बात करेंगे। एक व्यक्ति है जिसके अंदर शिक्षा प्राप्त करने के बाद भी व्यवहार में परिवर्तन नहीं हुआ है। व्यवहार में परिवर्तन का मतलब है कि उसके मानवीय मूल्यों का विकास नहीं हुआ। उस व्यक्ति के संदर्भ में क्या कहा जाएगा कि ये साक्षर तो है लेकिन ये शिक्षित नहीं है, यही है पढ़ा लिखा अनपढ़। बिंदु स्पष्ट हुआ। तो शिक्षण क्या करता है, शिक्षण का अर्थ क्या होगा कि शिक्षण मानवीय मूल्यों के विकास पर बल देता है। और शिक्षण का सबसे महत्वपूर्ण तत्व क्या हो जाएगा? सबसे महत्वपूर्ण तत्व होगा कि विद्यार्थी हैं कक्षा में और शिक्षक हैं, इन दोनों के मध्य प्रत्यक्ष वार्तालाप। सबसे महत्वपूर्ण तत्व क्या हो जाएगा शिक्षण में?
विद्यार्थी के मध्य प्रत्यक्ष वार्तालाप। इस प्रत्यक्ष वार्तालाप से क्या होता है? शिक्षक और विद्यार्थी के मध्य एक बॉन्ड बनता है, एक संबंध बनता है शिक्षक और विद्यार्थी के मध्य। इसके कई लाभ शिक्षक के दृष्टिकोण से भी होते हैं, क्योंकि शिक्षक अपने विद्यार्थी के मनोविज्ञान को समझ पाता है, और जब शिक्षक अपने विद्यार्थी के मनोविज्ञान को समझता है तो शिक्षक विद्यार्थी के अधिगम में आ रही बाधाओं को, उसके अधिगम में आ रही कठिनाइयों को, त्रुटियों को दूर कर देता है और उसको अधिगम की सही दिशा में ले आता है। बहरहाल वो बहुत व्यापक बिंदु है, उस पर कक्षा में विस्तार से बात होगी ही। तो ये बिंदु समझ आया आपको। एक आप शिक्षण का अर्थ समझ लीजिए, शिक्षा का अर्थ समझ लीजिए कि क्या कहा जाता है शिक्षण को। शिक्षण को कहा जाता है कि शिक्षण एक विद्यालयी उपकरण है। विद्यालयी उपकरण किस चीज के लिए? हमारे समाज में बदलाव लाने के लिए। शिक्षण को हमारे समाज में बदलाव लाने के लिए एक विद्यालयी उपकरण कहा जाता है। विद्यालय उपकरण कहा जाता है। अब समझिए कि हम जब ज्ञान आधारित समाज की बात करते हैं, जब हम मानव संसाधनों के विकास की बात करते हैं, तो एक कोई भी राष्ट्र है, किसी राष्ट्र की प्रगति कैसे होगी, किसी राष्ट्र की समृद्धि कैसे होगी? जब उसके मानव संसाधनों का विकास होगा। मानव संसाधनों के विकास के बिना किसी राष्ट्र की प्रगति, समृद्धि सुनिश्चित नहीं हो सकती। अब राष्ट्र की प्रगति करनी है तो मानव संसाधनों का विकास आवश्यक है। मानव संसाधनों का विकास करने के लिए शिक्षा आवश्यक है, शिक्षण आवश्यक है। बात समझ पा रहे हैं? अब हम यहीं से एक बिंदु समझ सकते हैं कि ज्ञान आधारित समाज बनता है। जैसे एक पीढ़ी को ज्ञान दिया, शिक्षा की सबसे अच्छी बात क्या है कि शिक्षा का मुख्य लाभ यही है कि जो शिक्षित और संपन्न समाज है उसकी नींव रखती है शिक्षा। हम एक ज्ञान आधारित समाज का निर्माण कर सकते हैं। जब ज्ञान आधारित समाज होगा तो हम ये कह सकते हैं ज्ञान आधारित राष्ट्र का निर्माण होता है। किसी भी राष्ट्र की समृद्धि सुनिश्चित होती है, उसकी संपन्नता सुनिश्चित होती है। बात समझ पाए? और प्रत्येक मनुष्य क्या करता है? प्रत्येक मनुष्य करेगा कि उसने जो ज्ञान प्राप्त किया है वो उस प्राप्त ज्ञान को अपनी अगली पीढ़ी में हस्तांतरित करेगा, अगली पीढ़ी तक पहुंचाएगा। तो जो जैसे मान लीजिए किसी पीढ़ी में एक व्यक्ति ऐसा है जिसने सबसे पहला स्नातक है, सबसे पहला ग्रेजुएट है अपनी पीढ़ी का। अब यहां से आप तय मान के चलिए कि उसकी जो आगे आने वाली पीढ़ी होगी वो स्नातक से अधिक ही अध्ययन करेगी, स्नातक से अधिक तक ही पढ़ाई करेगी। कारण क्या है? कारण यही है कि शिक्षा का मुख्य लाभ यह है कि क्या करते हैं हम अपने ज्ञान को अपनी अगली पीढ़ी को हस्तांतरित करते हैं।
क्यों करते हैं? ताकि एक श्रेष्ठतर समाज की रचना की जा सके, एक श्रेष्ठतर समाज बनाया जा सके। शिक्षकों की जिम्मेदारी क्यों कही जाती है अधिक है समाज के निर्माण के लिए? शिक्षकों का आप पाएंगे सम्मान क्यों मिलता है अधिक? क्योंकि शिक्षकों के कंधों पर समाज के निर्माण की जिम्मेदारी है। कैसा समाज? एक ज्ञान आधारित समाज। जब समाज को ज्ञान होगा तो समाज में मानवीय मूल्य होंगे। ये तो बाई प्रोडक्ट है। ये हम मान के चलेंगे कि भाई यदि हम ज्ञान आधारित समाज की बात कर रहे हैं, और जब जब हम ज्ञान आधारित समाज की बात करें तो ये ध्यान रखना है केवल साक्षर समाज नहीं, शिक्षित समाज। और जैसे ही शिक्षित समाज की बात की, अर्थात ऐसा समाज जिसके मानवीय मूल्य हो, जिस समाज के मानवीय मूल्यों का विकास हुआ हो। बात समझ आई होगी। इसी संदर्भ में जैसे कलाम साहब का भी एक कथन है। कलाम साहब ने एक बात कही थी कि शिक्षण एक बहुत ही महान व्यवसाय है जो व्यक्ति के चरित्र, व्यक्ति की क्षमता और भविष्य को आकार देता है। आप अनुमान कर सकते हैं कि शिक्षण कितना महान व्यवसाय हो जाएगा। साथ ही साथ शिक्षक का घर भी चलता है, लेकिन साथ ही साथ शिक्षक को सम्मान भी मिलता है। सम्मान क्यों मिल रहा है? क्योंकि शिक्षक की जिम्मेदारी है। वो अभिभावक जो अपने बालक को, अपने बच्चे को शिक्षक के पास भेज रहे हैं, वो ये मानकर चलते हैं कि ये हमारे बालक के मानवीय मूल्यों का विकास करेगा, हमारे बालक को एक अच्छा इंसान बनाएगा। बात समझ पाए? और एक एक इकाई को सोच लीजिए, जैसे हम सबसे छोटी इकाई की बात करें परिवार को लेकर, परिवार जब मिलेंगे तो परिवारों की एक श्रृंखला मिलकर एक समाज बनाएगी, और समाज को जब आप राष्ट्र के स्तर पर देख लेंगे तो जब ज्ञान आधारित समाज होगा तो हम ये कह सकते हैं ज्ञान आधारित राष्ट्र होगा, अर्थात उस राष्ट्र की प्रगति सुनिश्चित हो जाएगी, उस राष्ट्र की समृद्धि सुनिश्चित हो जाएगी। क्यों? क्योंकि मानव संसाधनों का विकास हुआ है। बात समझ आई होगी। शिक्षा को लेकर अर्थ स्पष्ट हुआ होगा, शिक्षण को लेकर अर्थ स्पष्ट हुआ होगा। मेरा प्रयास है कि एक सामान्य पृष्ठभूमि आपकी बनी होगी, आपके स्वयं के मौलिक विचारों का विकास हुआ होगा। आज के लिए इतना ही रखते हैं, मिलते हैं आपसे किसी अगली क्लास में किसी अगले बिंदु के साथ। Till then bye bye, have a nice day.